प्रश्न संख्या 4 का ए पार्ट है, वे पद पहचानिए जिनमें x है और फिर इनमें x का गुणांक लिखिए। तो पहले तो हमें उन पदों की पहचान करनी है जिनके अंदर x चर है और फिर उस x का हमें गुणांक लिखना है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। पहला पार्ट है y की दो एक्स जमा y, x वाला पद इसके अंदर हो जाएगा y की दो एक्स, क्योंकि इसी पद के अंदर x है। तो यहाँ पर x का गुणांक क्या होगा, जो x के साथ में है, y की दो, क्योंकि यहाँ पर पूछा x का गुणांक यानी जो x के साथ गुणा है, तो y की दो। सेकंड पार्ट है तेरह वाई की दो घटा आठ वाई एक्स, तो यहाँ पर x वाला पद है घटा आठ वाई एक्स और यहाँ पर x का गुणांक है घटा के आठ वाई। तीसरा है x जमा y जमा दो, यहाँ पर x वाला पद है सिर्फ x एक, और x का गुणांक जो x के साथ में है वो है एक, साथ में कुछ नहीं है इसके, लेकिन यहाँ पर एक होता है, उसको हम एक मान के चलते हैं। अगला है पाँच जमा z जमा जेड एक्स, यहाँ पर x वाला पद है सिर्फ जेड एक्स और x का गुणांक है जो x के साथ है z। पांचवा पार्ट है एक जमा x जमा एक्स वाई, यहाँ पर x वाला पद है एक्स वाई और यहाँ पर x का गुणांक है जो x के साथ है वो है y। बारह एक्स वाई की दो जमा पच्चीस, यहाँ पर x वाला जो पद है वो है बारह एक्स वाई की दो और यहाँ पर x का गुणांक है जो x के साथ में जो भी पड़ा है बारह वाई की दो। अगला है सात जमा एक्स वाई की दो, यहाँ पर x वाला पद है एक्स वाई की दो और यहाँ पर x का गुणांक होगा जो x के साथ में है y की दो। चौथे सवाल का बी पार्ट है, वे पद पहचानिए जिनमें y की दो है और फिर इनमें y की दो का गुणांक लिखिए। तो पहले हमें y की दो वाले पदों को ढूंढना है और फिर उस y की दो का गुणांक लिखना है। पहला पार्ट है आठ घटा एक्स वाई की दो, तो बच्चों यहाँ पर y की दो वाला पद कौन सा हो जाएगा, घटा का एक्स वाई की दो, क्योंकि इस पद के अंदर y की दो है। और यहाँ पर y की दो का गुणांक क्या होगा, जो इसके साथ है, घटा का x। दूसरा पार्ट है पाँच वाई की दो जमा सात एक्स, तो यहाँ पर y की दो वाला पद कौन सा है, पाँच वाई की दो, और y की दो का गुणांक क्या है जो इसके साथ में है, पाँच।
तीसरा है दो एक्स की दो वाई घटा पंद्रह एक्स वाई की दो जमा सात वाई की दो, तो यहाँ पर वाई की दो वाला पद है एक तो हमारे पास है पंद्रह घटा के पंद्रह एक्स वाई की दो, दूसरा है सात वाई की दो, दो पद है यहाँ पर वाई की दो वाले। इसका गुणांक क्या होगा, वाई की दो का गुणांक इस पद के अंदर घटा के पंद्रह एक्स, और इस पद के अंदर वाई का गुणांक क्या हो जाएगा जो इसके साथ में है सात। तो बच्चों इस तरह से हम इनको गुणांकों को लिख सकते हैं।